अब जब ये दिक्कतें आती हैं तो इसको छोड़ने के तीन तरीके हैं। पहला है कोल्ड टर्की। बहुत ही दमदार लोग हैं तो बिल्कुल वो कोल्ड टर्की का सहारा ले सकते हैं। कोल्ड टर्की में क्या होगा, पहले तीन दिन बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, उसके सातवें दिन तक थोड़ी कम होने लगेगी, तीन चार हफ्ते में काफ़ी कम हो जाएगी। नशे को छोड़ने के लिए कम से कम दो से पाँच साल चाहिए होते हैं। जैसे आपको बिजनेस चलाने के लिए दो से पाँच साल चाहिए होते हैं और शादी चलाने के लिए भी दो से पाँच साल चाहिए होते हैं। Buprenorphine प्लस एन एन होता है, कई लोगों को समझ नहीं आता ये एन क्या होता है। एन जो होता है वो नेलेक्सॉन होता है। नेलेक्सॉन को अगर आप इंजेक्शन के फॉर्म में लगाएंगे तो तो आपको बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि जो लोग हीरोइन लेते हैं, ब्राउन शुगर लेते हैं, मॉर्फिन के इंजेक्शन लेते हैं, नॉर्फिन के इंजेक्शन लेते हैं, डोडा लेते हैं, पोस्त लेते हैं, भुक्की लेते हैं, या इन शॉर्ट कहे जाए तो ओपियोइड्स लेते हैं, जो कोडीन सिरप फॉर्म में भी आता है या प्रॉक्सीवॉन में भी। जब भी वो नशा छोड़ने के लिए किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, खासकर Psychiatrist, जैसे कि मेरे जैसे Psychiatrist के पास, और उनको वो दवा शुरू कर देता है Buprenorphine, तो उनको लगता है कि डॉक्टर साहब ने तो कमाल कर दिया, पहले तो नशे वाले हमसे पैसे ले रहे थे, अब डॉक्टर साहब हमारे से पैसे कमा रहे हैं। क्योंकि पहले डेफिनेटली ठीक है, ब्राउन शुगर स्मैक जो है वो दवाइयों के मुकाबले काफ़ी महंगी होती है, बट कहीं ना कहीं लोगों के मन में ऐसा डाउट आ जाता है कि डॉक्टर भी हमें नशेबाज बनाना चाहता है और ये भी तो नशे की ही गोलियां दे रहा है नशे को छोड़ने के लिए, तो इनको भी तो छोड़ना है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि क्यों नहीं छोड़ पाते, कौन लोग छोड़ पाते हैं और कैसे छोड़ना चाहिए। कोई राज नहीं रखूंगा, सब कुछ डिटेल में आपको मैं बताऊंगा। उसके लिए हमें कुछ शब्दों को समझना पड़ेगा। सब शब्द जो समझने वाले हैं वो हैं विड्रॉल, और उसके बाद है डिटॉक्सिफिकेशन, उसके बाद है मेंटेनेंस प्रोग्राम। फिर हम बात करेंगे टैबलेट Buprenorphine की, जो कि जब सबसे मशहूर पॉपुलर नेम है, जिसका एडनॉक ब्रांड नेम है। बाकी तो और भी ब्रांड नेम आते हैं जिनके द्वारा ये मिलती है। तो इसमें ख़ास बात क्या है, वो है विड्रॉल। विड्रॉल का मतलब क्या होता है कि जब लोग नशा करते हैं तो उसके बाद वो नशे को जब छोड़ते हैं तो उनको शारीरिक और मानसिक तकलीफ़ होती है। इसमें शारीरिक तकलीफ़ भी होती है और मानसिक तकलीफ़ भी होती है, और शारीरिक तकलीफ़ जो है वो कहीं ज़्यादा होती है, क्योंकि ये दुनिया का बेस्ट पेन किलर होता है। तो सबसे ज़्यादा तो दर्द होती है शरीर में, दर्द सर से लेके पाँव तक होती है, बट सबसे ज़्यादा दर्द जो होती है वो मांसपेशियों में होती है। मैं तो हाथ में दिखा रहा हूँ, बट काफ मसल्स वो बोलेंगे या पिंडलियाँ बोलेंगे, उसमें सबसे ज़्यादा दर्द होती है। कई बार तो लोगों को ऐसे लगता है जैसे धोबी ने उनको पीट दिया है। हिंदी में जो है इसको तोड़ बोलते हैं या सॉरी टूटन बोलते हैं, और पंजाबी में इसको बोलते हैं तोड़ पड़ रही है मुझे, या बहुत ज़्यादा दर्द हो रही है। और दर्द ये सर दर्द, पेट दर्द, टांगों में दर्द, पूरे शरीर में दर्द, सब तरह की दर्द होती है। इसके अलावा जो दूसरे इसका कॉमन विड्रॉल होता है वो होता है हर जितने भी छेद हैं हमारी बॉडी से उनसे कुछ ना कुछ सिक्रीशंस निकलना, जैसे नाक से पानी आना, आंखों से पा, पानी आना, मुंह से पानी आना, पसीने आना, बहुत ज़्यादा दस्त लग जाना, और इवन कईयों का तो वीर्य भी छूट जाता है। तो जितने भी छेद हैं उनसे कुछ जो छूट सकता है वो छूट जाता है, चाहे पसीने की बात हो, चाहे आँख से पानी हो, चाहे नाक से पानी हो। उसके अलावा जो और दिक्कतें आती हैं वो होता है यॉर्निंग।
उबासियाँ बहुत ज़्यादा आती हैं, मुझे नहीं आ रही थी, मैं सिर्फ करके दिखा रहा था। तो उबासियाँ आती हैं और उसके अलावा जो और दिक्कतें आती हैं उसमें आता है कि बाल खड़े हो जाते हैं, बुखार आता है, नींद नहीं आती है और ये सारी दिक्कतें आती हैं। अब जब ये दिक्कतें आती हैं तो इसको छोड़ने के तीन तरीके हैं। पहला है कोल्ड टर्की। बहुत ही दमदार लोग हैं तो बिल्कुल वो कोल्ड टर्की का सहारा ले सकते हैं। कोल्ड टर्की में क्या होगा, पहले तीन दिन बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, उसके सातवें दिन तक थोड़ी कम होने लगेगी, तीन चार हफ्ते में काफ़ी कम हो जाएगी और चार हफ्तों में तो शारीरिक तौर पे नशा जो है वो पूरी तरह ख़त्म हो चुका होगा शरीर से और कोई भी शारीरिक तकलीफ़ नहीं होगी। तो उसमें ऐसा लोग कितने लोग कर पाते हैं? अगर मैं प्रैक्टिकली आपको सच बताऊं तो मुश्किल से दोस्तों दो से पाँच परसेंट लोग ऐसा कर पाते हैं। लोग क्या करते हैं कि अपनी जहाँ वो रहते हैं वहाँ से कहीं और चले जाते हैं या फिर उनको घर वाले ही घर में बंद कर देते हैं। तो शुरू में उनको बहुत तकलीफ़ होती है, उसकी वजह से वो कई बार अपनी टांगों पे रस्सियाँ बांधते हैं और शरीर रात भर नींद नहीं आती है, बुखार सा लगता है, उल्टी का मन करता है, कुछ खाने का मन नहीं करता है, ऐसा लगता है जैसे मैं मर जाऊँगा। बट वैसे इससे मौत नहीं होती है अगर इसको छोड़ेंगे भी तो। बट सक्सेसफुली करने वाले मुश्किल से दो से पाँच परसेंट लोग होते हैं। तो 95 से 98 परसेंट से कि ये बस की बात नहीं होती कि वो इस नशे को खुद से छोड़ पाएँ। बट इसका नाम कोल्ड टर्की क्यों है? वैसे तो मैंने अभी गूगल पे सर्च किया था, मुझे भी नहीं पता था टर्की क्या होता है। टर्की एक, एक, एक तरह का जानवर होता है जो मुर्गे की तरह दिखाई देता है, या भीगी बिल्ली जो है वो ज़्यादा बेटर आंसर होगा, क्योंकि जो बिल्ली है भीगी हुई है, वो डरी हुई है, घबराई हुई है, एक तरह से उसको दर्द हो रही है और वो पानी में अगर भीग गई है तो वो पसीने की वजह से भीग गई है, तो इसलिए इसका नाम कोल्ड टर्की है और कोई रीज़न नहीं है। इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, वो ये है कि मन से नशे को छोड़ने के लिए कम से कम दो से पाँच साल चाहिए होते हैं। जैसे आपको बिजनेस चलाने के लिए दो से पाँच साल चाहिए होते हैं और शादी चलाने के लिए भी दो से पाँच साल चाहिए होते हैं। ज़िंदगी में किसी भी चीज़ में आपको सक्सेसफुल होना हो तो उसमें दो से पाँच साल चाहिए होते हैं। लेकिन यूट्यूब चैनल भी आपको हिट करना हो तो उसमें अगर आप बहुत लकी हैं तो बहुत अच्छी बात है, यूजली तो दो से पाँच साल लग ही जाते हैं कि आप किसी मकाम पर पहुँच पाएँ। तो उसके लिए भी तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। तीन चीज़ें कौन सी इंपॉर्टेंट होती हैं? सबसे पहले नशे को छोड़ना, या तो वो दोस्त भी आपके साथ नशा छोड़ दें जो रेयरली कई बार होता है, कॉम्बिनेशन में दोस्त भी साथ में नशा छोड़ देते हैं, या उन दोस्तों को छोड़ना जो लोग जो कि नशा करते हैं। और कई बार तो ऐसा होता है कि माहौल चेंज करने के लिए घर वाले घर बदल देते हैं, बट जो नशा करते हैं वो दोबारा नए दोस्त बना लेते हैं जो कि नशा करते हैं, जो कि काफ़ी खतरनाक है। उसके बाद तीसरी चीज़ होती है काम करना। हम नशा क्यों करते हैं? क्योंकि जो हमारे रिवॉर्ड सिस्टम है, हमारे दिमाग में जो डोपामीन केमिकल है उसकी मात्रा बढ़ जाती है, उसकी वजह से हमें बड़ा मज़ा आता है। अगर वो मज़ा आपको किसी और चीज़ में नहीं आएगा तो आप जितनी मर्जी दवाइयाँ ले लीजिए, जो मर्जी कर लीजिए, दोबारा जो है आपका मन जो है वो नशे की तरफ चला जाएगा। तो इसलिए आपको ज़िंदगी में काम करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे गीता में कहा गया है कर्म ही पूजा है, ये एक साइंटिफिक फैक्ट है। इसको रिलीजियस एंगल से अगर हम नहीं भी लें कोई ना कोई काम तो करना ही पड़ेगा। जैसे पिछले हफ्ते मैंने यूट्यूब वीडियोस नहीं बनाए तो मैंने नेटफ्लिक्स पे तीन मूवीज़ देख डाली, तो जो मुझे काफ़ी इरिटेटिंग लगा, क्योंकि मेरी तबीयत अभी पूरी तरह ठीक नहीं हुई है, मुझे बीच में फीवर हो गया था, तो मैं लगा इससे अच्छा तो मैं वीडियोज़ ही बना लूँगा, ज़्यादा बेटर है। और आज क्योंकि मुझे वीडियोज़ बनाने थे तो सुबह से चार घंटे से मैं यही काम कर रहा था कि क्या स्क्रिप्ट लिखनी है, कैसे रहेगा और क्या नहीं रहेगा। तो इसलिए जो काम है ज़िंदगी में वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो अगले दो शब्द हैं वो है एक मेंटेनेंस प्रोग्राम और दूसरा जो वर्ड है वो है डिटॉक्सिफिकेशन। डिटॉक्सिफिकेशन वर्ड को अगर हम संधि विच्छेद करें तो डिटॉक्सिफिकेशन नशा मुक्त। नशा मुक्त होने के लिए हमें मात्र पंद्रह दिन की ज़रूरत होती है। दस प्लस पाँच पंद्रह दिन काफ़ी होते हैं अगर हम मेडिकली किसी को हॉस्पिटल में एडमिट करते हैं। वैसे तो इस नशे के लिए दाखिल करने की कोई खास ज़रूरत है ही नहीं। क्यों पड़ती है, कब पड़ती है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। डिटॉक्सिफिकेशन में क्या होता है कि जैसे मैंने आपको बताया सबसे ज़्यादा दिक्कत जो है पहले तीन दिन में होती है, फिर सात दिन में थोड़ी कम होती है, महीने में वो ख़त्म हो जाती है। तो जब हम दवा शुरू करते हैं वो मेथाडोन के फॉर्म में या बुप्रेनॉर्फिन जो कि सबसे पॉपुलर है, बाकी जो दवाइयाँ हैं वो इतनी इफेक्टिव है नहीं देते, तो वैसे ट्रामाडोल बाकी चीज़ें भी हैं बट वो इतनी दमदार या इफेक्टिव नहीं होती इस नशे को कम करने के लिए। कई बार तो लोग ऐसा भी करते हैं कि प्रॉक्सीवॉन लेना शुरू कर देते हैं जो कि कैप्सूल्स होते हैं जो और भी ख़तरनाक होते हैं, ज़्यादा लेने की वजह से उसके मिर्गी के दौरे पड़ने लगते हैं लोगों को जब तीन चार वो पत्ते स्पाज्मो प्रॉक्सीवॉन के कैप्सूल लेते हैं जिसमें डेक्स्ट्रोप्रोपॉक्सीफेन सॉल्ट होता है। या कुछ लोग इंजेक्शन भी लगाते हैं जो मॉर्फिन का भी हो सकता है, जो हार्ट अटैक के पेशेंट्स को भी लगाया जाता है, फोर्टविन का इंजेक्शन भी होता है। बट फिर भी हम वापस आते हैं डिटॉक्सिफिकेशन। तो डिटॉक्सिफिकेशन में क्या होगा, दवा देंगे हम पहले तीन दिन के लिए बिल्डअप करेंगे ताकि पेशेंट को कोई भी शारीरिक तकलीफ ना हो। अब कई लोग बोलते हैं कि इसमें विल पावर भी लगानी पड़ेगी। अरे विल पावर तो तब लगानी पड़ेगी ना जब आप कोल्ड टर्की कर रहे हैं। जब आप कोल्ड टर्की की बजाय जो है दवाई ही ले रहे हैं तो आपको तो कोई फिजिकल दिक्कत होने ही नहीं वाली, ना आपको कोई दर्द होगा, ना आपको कोई पसीने आएंगे, ना ही आपको उल्टी आएगी, ना ही आपको यॉर्निंग आएगी या उबासियाँ आएंगी, ना ही किसी तरह की कोई शारीरिक तकलीफ होगी। तो आपको कुछ भी मेहनत तो लिटरली करनी ही नहीं है। तो बिना दर्द के जो है तीन दिन तक सेम डोज को मेंटेन करेंगे, उसके बाद टेन परसेंट डेली बेसिस पे कम करेंगे, या मान लेते हैं हम पाँच दिन जो है सेम डोज मेंटेन करेंगे, उसके बाद डेली हम टेन परसेंट कम करेंगे। तो अगर कोई पाँच गोली भी ले रहा है और आधी आधी गोली भी वो कम करता है तो दस दिन के बाद पूरी की पूरी पाँच गोलियाँ जो हैं वो बंद हो जाएंगी जो बुप्रेनॉर्फिन की वो ले रहा है। अब इसमें क्या होता है दोस्तों कि पंद्रह दिन लगेंगे सिर्फ, बोलना तो बहुत आसान है बट अक्सर 90 टू 98 परसेंट लोग पंद्रह दिन में कर नहीं पाते हैं, खासकर जब वो ओपीडी बेसिस पे कर रहे हो। जैसे मैं क्लिनिक चलाता हूँ, मैं तो डी एडिक्शन सेंटर नहीं चलाता क्योंकि बुप्रेनॉर्फिन दो ही लोगों के पास प्रेजेंट होती है, या तो उन्होंने अपनी डिग्री वगैरह दी होती है तो सरकार सीधा फैक्ट्री से डॉक्टर के पास ही देती है, या कोई डी एडिक्शन सेंटर रन करते हैं तो उनके पास बुप्रेनॉर्फिन होती है। उसके अलावा केमिस्ट की दुकान पे नहीं मिलती क्योंकि N D P S nine एनडीपीएस एक्ट जो 1985 है जिसके अंदर पकड़ा जा सकता है नशे के लिए, तो उसमें जो है ये इलीगल है। फ़िलहाल केमिस्ट इसको नहीं रख सकता, वैसे कोई जुगाड़ कर लेता है तो उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। तो उसमें क्या होगा कि अब जब पेशेंट क्लिनिक बेसिस पे आया, मतलब वो एडमिट नहीं हुआ हॉस्पिटल में 10 या 15 दिन के लिए, और वैसे भी एडमिट करने के बाद भी कोई बहुत बड़ा बम नहीं गिरेगा। रीज़न ये है कि 90% चांसेस हैं कि 6 महीने के अंदर अंदर लोग नशा दोबारा करने लगते हैं। उससे कैसे बचते हैं उसका भी क्या तरीका है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो उसमें दूसरा तरीका ये है कि पेशेंट अगर घर पे है तो हम 5 दिन के लिए बोलेंगे कि अच्छा आप 7 दिन तक सेम मेडिसिन ले लीजिए, उसके बाद हफ्ते हफ्ते बाद आप काम करते कम करते जाइए। तो मान लीजिए अगर कोई 5 गोलियां ले रहा है तो 5 हफ्ते लगेंगे, एक हफ्ता उसका वैसे होगा तो टोटल 6 हफ्ते हो गए, तो 1.5 महीना जो है वो काफ़ी होगा कम करने के लिए। अब डिपेंड करती है, गोली की भी डिफरेंट स्ट्रेंथ्स आती हैं, 2.5 mg की भी आती है और 0.5 mg की भी आती है। पहले तो 0.4 और 2 mg की आया करती थी। तो इसमें रीज़न क्या होता है दोस्तों कि 2 mg और 0.4 mg के आने का, उसका रीज़न ये है कि कई लोग क्या करते थे, इस गोली को ही पीस के इंजेक्शन बना के लगा लेते थे, एक प्रॉब्लम ये होती थी। दूसरा है जो लोग पैडलर होते हैं, एक होता है नशा करने वाले और एक नशा बेचने वाले। नशा बेचने वाले क्या करते थे, क्योंकि ये गोली काफ़ी सस्ती पड़ती है कंपेयर टू जो ब्राउन शुगर, स्मैक या हीरोइन है, तो इसको ही पीस के वो नशे में मिला देते थे, तो उसकी वजह से उनका भी काम हो जाता था, जैसे दूध में जो है पानी मिला देते हैं, तो सस्ते में ही काम चल जाता था। तो अब सरकार ने क्या किया, या डब्ल्यू एच ओ ने बेसिकली सबसे पहले क्या किया, फॉर्मुलेशन को चेंज कर दिया। इसमें बुप्रिनॉर्फिन प्लस एन, एन होता है, कई लोगों को समझ नहीं आता ये एन क्या होता है। एन जो होता है वो नेलेक्सोन होता है। नेलेक्सोन को अगर आप इंजेक्शन के फॉर्म में लगाएंगे तो तो आपको बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा, लेकिन अगर आप नेलेक्सोन को मुंह से लेंगे तो नेलेक्सोन का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और आपको जो है कोई भी फिजिकल परेशानी नहीं होगी। तो इसको छः हफ्ते में छोड़ा जा सकता है। बट प्रैक्टिकली होता क्या है, होता दोस्तों ये है कि शुरू की पाँच छः गोलियों में से लोग एक गोली पे तो अक्सर पहुंच जाते हैं, कई महारथी तो सिर्फ चार या पाँच पे ही रहते हैं, उससे भी नीचे नहीं आते, चाहे छः महीने हो जाएँ या साल हो जाएँ। जो मैंने अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस में देखा और मुझे एक्सपीरियंस हज़ार से ज़्यादा पेशेंट्स का है, सेवन हंड्रेड का तो मेरे पास डाटा है पूरा का पूरा, क्योंकि डाटा भी आपको मेंटेन करके रखना पड़ता है गवर्नमेंट के हिसाब से कि आपने किसको दवाई दी, कितनी मात्रा में दी, और एक लेवल से दवाई आप नहीं दे सकते ज़्यादा, और उसी को दवाई दे सकते हैं जो खुद नशा करता हो, ये नहीं कि उसके घर वाले लेने आए तब उनको दवाई दे सकते हैं। तो काफ़ी इफ्स एंड बट्स हैं इसमें। तो उसमें क्या होगा कि जब जो दवाई है उसको धीरे धीरे हम कम करते जाएंगे, तो पहले 2.5 की टैबलेट चलेगी, वो एक गोली पे आ जाएंगे, जब वो 0.5 वाली होगी तो उसका पाँचवां हिस्सा होगा तो चार गोलियों पे आ जाएंगे, फिर एक एक हफ्ते में कम करेंगे। तो मोटे तौर पे मतलब 6 से 10 हफ्ते में अगर कोई बहुत ही मोटिवेटेड है तो इसको बंद करना बिल्कुल प्रैक्टिकली पॉसिबल है। अब प्रैक्टिकली पॉसिबल है तो प्रैक्टिकली एक और प्रॉब्लम भी है, वो ये है कि 90% लोगों के तो चांसेस हैं कि वो छः महीने में दोबारा नशा करने लगेंगे, तो क्या हम उनको बिना किसी दवा का छोड़ दें। उसके अलावा हमारे पास एक ऑप्शन होती है जिसका नाम होता है नेल्ट्रेक्सोन, जो नॉर्डिक या नेल्टिमा के नाम से आती है। नेल्ट्रेक्सोन जो है वह ओपियाइड एंटागनिस्ट होती है। एंटागनिस्ट का मतलब है उसमें अपना कोई मज़ा नहीं होता, बट प्रॉब्लम क्या आती है कि हार्डली पाँच या दस परसेंट इस दवाई को लेने के लिए लोग तैयार होते हैं, बाकी लोग इसको लेने के लिए तैयार ही नहीं होते, बिकॉज इसमें अपना कोई नशा नहीं होता, बट अगर कोई नशा करे तो उसको मज़ा नहीं आता। तो ये हम दे सकते हैं और इसको हमें कम से कम एक साल तक देना चाहिए ताकि वो दो से पाँच साल वाला क्राइटेरिया के पास पेशेंट पहुंच जाए और नशे से वो दूर हो जाए। तो उसमें क्या होता है कि इसको स्टार्ट करने के लिए कम से कम 48 घंटे से लेके 7 दिन का गैप होना चाहिए, चाहे वो Buprenorphine की टैबलेट हो, चाहे स्पाज्मोप्रॉक्सीवॉन या मॉर्फिन या बाकी जो कोडीन के सिरप हैं, ये सारे नशे हो।